इस वक्त की बड़ी खबर बागपत से आ रही है। एक मीनार मस्जिद बागपत के पास रुपए का तगादा करने पर दो युवकों पर हुए हमले के मामले में पीड़ित ने फरार आरोपितों की गिरफ्तारी को लेकर एसपी दफ्तर पहुंचकर शिकायत की। इसका पूरा मामला बता दें कि पुराना कस्बा निवासी फिरोज ने बुधवार को करीब दो बजे बताया कि भाई शोएब ने कस्बे के ही एक युवक के पास तीन लाख पंद्रह हजार रुपये की कमेटी डाल रखी थी। कमेटी भाई के नाम छूट गई थी। भाई ने युवक से कई बार पे देने का तगादा किया, हड़पने की नीयत से रुपये नहीं दिए। गत 24 मार्च को रुपये मांगे तो आरोपित युवक ने अपने भाइयों के साथ मीनार मस्जिद के पास भाई शोएब और ममेरे भाई जिशान को घेर लिया। जान से मारने की नीयत से उन पर धारदार हथियार व तमंचों से हमला किया। दोनों गंभीर रूप से घायल हो गए। उन्होंने कोतवाली पर तहरीर देकर आरोपित के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया। आरोप है कि आरोपित केस में समझौते का दबाव बनाते हुए धमकी दी। पीड़ित ने एसपी से फरार आरोपित की गिरफ्तारी की मांग की।